चानक्या में अजय देवगन के रोल का हुआ खुलासा अजय देवगन फिल्म में डबल रोल निभाते वे नजर आएंगे फिल्म में आज के दौर का एक प्रशासक होगा जो चानक्या की तरह सोचता है और खाम करता है वो चानक्या की जिन्दगी की प्रती सोच और आजनीती के सूत्रों को आज के दौर में लागू करने की कोशिश करता है इस फ्रशासक की भूमिका में अजय होंगे उनका दूसरा रोल खुद चानक्या का होगा जब भी आज का अजय देवगन मुश्किल में फस्ता है तो चानक्या की को याद करता है चानक्या कर उसकी समस्या को सुल जाते भी है कुछ-कुछ मामला लगे रहो मुन्ना भाई की तरह होगा जिसमें मुन्ना भाई को गांधी जी दिखाये देने लग गए थे इस फिल्म के जरिये नीरज वरतमान और अतीत को मिलाने की कोशिश करेंगे साथ ही मौटन डे पॉलिटिक्स को भी दिखाया जाएगा और ये भी दरशाय जाएगा कि चानक के आज भी कितने प्रसांगिक हैं अजय देवन इस फिल्म और नीरज पांडे के साथ काम करने के लिए उटसाहिद है उनका कहना है कि उन्होंने नीरज के काम को बारीकी से देखा है और नीरज का कहानी को स्क्रीन पर पेश करने का तरीका शानदार है